Hello everyone, welcome back to the channel. तो आज की वीडियो में हम General Awareness के क्वेश्चंस के बारे में बात करेंगे। जैसे कि आप सबको पता है कि DSSSB ने फिलहाल में जुलाई 2021 में काफ़ी सारे सब्जेक्ट्स के पीजीटी एग्जाम्स कंडक्ट कराए थे, तो उन्हीं में से एक सब्जेक्ट था PGT Computer Science। तो आज की वीडियो में हम इस सब्जेक्ट से रिलेटेड जो भी General Awareness के क्वेश्चन पूछे गए थे उसको हम डिस्कस करेंगे, ताकि आपको इससे आइडिया लग सके कि DSSSB अपने आने वाले एग्जाम्स में General Awareness से किस इंपॉर्टेंट एरिया से, किस इंपॉर्टेंट टॉपिक से जो है क्वेश्चंस को पूछ सकता है। तो आज की वीडियो में हम इस सब्जेक्ट के General Awareness के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं हम अपने पहले क्वेश्चन से। तो पहला क्वेश्चन था, Which amendment of Indian Constitution abolish the election tribunals. तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का यानी भारतीय संविधान का वो कौन सा अमेंडमेंट था जिसने इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स को जो है अबॉलिश कर दिया था। तो यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं। पहला ऑप्शन है नाइन अमेंडमेंट 19, 25, 11, 16। तो यहाँ पे अगर करेक्ट आंसर की बात करें तो होता है अमेंडमेंट 19 जो था उसने जो है इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स को जो है अबॉलिश कर दिया था। और आपको ये बता दूं DSSSB जो है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड दो से तीन क्वेश्चन तो हर एग्जाम में कम से कम पूछता ही पूछता है। तो ये इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है DSSSB का। अगर बात करें General Awareness से तो दो से तीन क्वेश्चन तो इसके आते ही आते हैं, तो इसको जो है आप ध्यान से जरूर पढ़ लेना इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following pair of sports person sports is correct. यहाँ पे एक स्पोर्ट्स पर्सन और स्पोर्ट्स दिया हुआ है, पेयर दिया हुआ है इनका, और हमें बताना है कि ये जो पेयर जो है करेक्ट है या इनकरेक्ट है। तो यहाँ पे पहला पेयर दिया हुआ है शब्बीर अली और उनका स्पोर्ट दिया हुआ है फुटबॉल। सेकंड है मोहम्मद अब्बास और उनका स्पोर्ट जो है बॉक्सिंग दिया हुआ है। और यहाँ पे करेक्ट आंसर की बात करें तो वो है ओनली वन, यानी शब्बीर अली जो है फुटबॉल से रिलेटेड है, लेकिन मोहम्मद अब्बास जो है बॉक्सिंग से रिलेटेड नहीं है, तो इसलिए यहाँ पे हमारा आंसर जो है ओनली वन हो जाएगा। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following pair is correct. तो अगेन यहाँ पे एक पेयर दिया हुआ है, तो हमें बताना है पेयर करेक्ट है या इनकरेक्ट है। तो यहाँ पे दो पेयर दिए हुए हैं। पहला पेयर है अमीबा जो कि बिलोंग करता है प्रोटोजोआ से, और देन है ब्रेड मोल्ड जो कि बिलोंग करता है फंगस से। तो यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे दोनों ही स्टेटमेंट जो है बिल्कुल ही करेक्ट है। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे ऑप्शन फोर जिसमें बोथ वन एंड टू दे रखा है, तो यानी कि ऑप्शन फोर जो यहाँ पे करेक्ट आंसर है। और ये बायोलॉजी से पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो बायोलॉजी का एक या दो एक या दो क्वेश्चन बायोलॉजी से भी आ जाते हैं DSSSB में, तो आप इसको भी एक बार देख सकते हैं। और मोस्टली जो है ऑर्गेनिज्म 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 से ही रिलेटेड होता है, प्लांट से रिलेटेड क्वेश्चन ही आते हैं बायोलॉजीज में। ठीक है, आप चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, no medium is required for transfer of heat by. तो ये फिल इन द ब्लैंक से आपको कंप्लीट करना है। No medium is required for for transfer of heat by. तो यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है conduction, both convection and radiation, third option is radiation and fourth option is convection. तो यहाँ पे करेक्ट आंसर की बात करें तो वो है ऑप्शन नंबर थर्ड, यानी कि रेडिएशन। तो रेडिएशन को है जो है कोई भी मीडियम की रिक्वायरमेंट नहीं होती हीट ट्रांसफर के लिए। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर थर्ड जो है यहाँ पे करेक्ट है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, As the river enters the plain it twist and turn forming large bends known known as, यानी कि जब रिवर जो है किसी प्लेन से गुजरती है तो काफ़ी ज़्यादा मोड़ लेती है, तो जो ये जो काफ़ी ट्विस्ट एंड टर्न लेती है इसको हम कहते हैं क्या, उसके लिए जो टर्म है उसको क्या कहते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे जब ये रिवर जाती है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि किस तरह से रिवर मुड़ती है, तो इसी को बताना है कि इस टर्म को क्या कहते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए ऑक्सबो, लीव्स या फिर यू या फिर मेंडर। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर की बात करें तो इससे जो है मेंडर कहते हैं, और तो यहाँ पे करेक्ट आंसर जो है हमारा ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा which of the following is not a direct tax. तो यहाँ पे तीन स्टेटमेंट दी हुई है और हमें बताना है कि इसमें से कौन सा जो डायरेक्ट टैक्स टैक्स जो है नहीं है। तो पहला है जीएसटी, सेकंड है वेल्थ टैक्स और थर्ड जो है गिफ्ट टैक्स। और यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे वेल्थ टैक्स और गिफ्ट टैक्स जो है ये दोनों ही डायरेक्ट टैक्स के अंदर आते हैं, तो ये तो हमारे आंसर नहीं होंगे। तो जीएसटी जो कि हमारा इनडायरेक्ट टैक्स टैक्स है, तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर होगा क्योंकि यहाँ पे नॉट डायरेक्ट टैक्स के बारे में पूछा गया है। तो यहाँ पे जो है हमारा आंसर ओनली वन जो है करेक्ट हो जाएगा। जीएसटी, तो ये जीएसटी जो है हमारा इनडायरेक्ट टैक्स होता है क्योंकि ये डायरेक्ट हम ये जो है हम डायरेक्टली नहीं देते, ये जो है हमारे किसी प्रोडक्ट या किसी सर्विस के ऊपर लगता है जीएसटी, तो इसलिए जो है हमारा ये इनडायरेक्ट टैक्स के अंदर आता है। और आप देखेंगे कि जितनी भी कस्टम ड्यूटी होती है, एक्साइज एक्साइज ड्यूटी या फिर सेल्स टैक्स जो होता है, ये सारे ही जो है इनडायरेक्ट टैक्स के अंदर आते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर वन जो है हमारा करेक्ट आंसर। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है what type of missile is Python five developed by DRDO. तो डीआरडीओ ने पाइथन फाइव पाइथन फाइव नाम की मिसाइल डेवलप करी है, तो पूछा वो कौन से टाइप की है। तो ऑप्शन है land to air, land to land, air to land या option number four air to air. तो यहाँ पे करेक्ट आंसर की बात करें वो है एयर टू एयर, यानी कि जो पाइथन फाइव जो है उसका ये जो मिसाइल है एयर टू एयर टाइप की मिसाइल है। तो ऑप्शन फोर जो यहाँ पे करेक्ट आंसर ये थी। और ये जो क्वेश्चन है करंट अफेयर से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है, ये डीआरडीओ ने हाल ही में ये मिसाइल को जो है बनाया था, तो इसलिए ये क्वेश्चन पूछा गया है और एक करंट अफेयर से रिलेटेड क्वेश्चन है। तो ऑप्शन फोर जो यहाँ पे करेक्ट आंसर है। और डीआरडीओ से रिलेटेड कितने जितने भी क्वेश्चन हो ना आप उसको जरूर करंट अफेयर में से रिलेटेड जो भी हो ना आप उसको जरूर पढ़ लेना, क्योंकि डीआरडीओ से रिलेटेड क्वेश्चन जो है DSSSB जरूर पूछता है, तो उसके बारे में आप जरूर पढ़ लेना। आप चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following statement is correct. तो अगेन यहाँ पे दो स्टेटमेंट दिए हुए हैं। पहला स्टेटमेंट है exosphere is the upper most layer of atmosphere, जो कि करेक्ट स्टेटमेंट है, ये तो यानी कि ये तो हमारा आंसर होगा ही होगा। अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेटमेंट क्या है हमारा, thermosphere extends between 80 to 400 kilometre. और यहाँ पे ये भी स्टेटमेंट जो है हमारी करेक्ट है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन फोर यानी both one and two correct वाला ऑप्शन जो है यहाँ पे हमारा करेक्ट हो जाएगा। और अब मैं आपको ये बता दूँ ये जो थर्मोस्फेयर एक्सोस्फेयर यानी कि एटमोस्फेयर से रिलेटेड जो क्वेश्चन है ना, दस में से पाँच से छः बार जो DSSSB या फिर किसी भी General Awareness एग्जाम में जरूरी पूछा जाता है, किसी ना किसी तरीके से ही जो है इस इस एटमोस्फेयर से रिलेटेड जो क्वेश्चन जो है आता ही आता है General Awareness में, तो इस टॉपिक को आप जरूर ध्यान से पढ़ लेना। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is a tributary of Ganga. तो ये यहाँ पे रिवर दिए हुए हैं और यहाँ पे बताना है कि इसमें से कौन सा जो है ये गंगा की ट्रिब्यूटरी है। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन है चंबल, सेकंड है बेटवा और थर्ड है गंडक। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर की बात करें तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर थर्ड यानी कि ये तीनों ही जो है गंगा की ट्रिब्यूटरी। और गंगा से ट्रिब्यूटरी की अगर बात करें तो ये इसके ऊपर जो क्वेश्चन जो काफ़ी सारे एग्जाम से पूछा जा चुका है, एसएससी, रेलवेज, यूपीएससी, चाहे कोई सा भी एग्जाम हो, गंगा की ट्रिब्यूटरी के ऊपर जो क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है प्रीवियस ईयर में भी। और जो है ये इसलिए जो है ये टॉपिक जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाता है गंगा और उसकी ट्रिब्यूटरी। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर थर्ड जो है हमारा करेक्ट आंसर है, क्योंकि यहाँ पे तीनों ही जो है गंगा की ट्रिब्यूटरी है, तो यानी कि ऑप्शन थर्ड जो है यहाँ पे करेक्ट है। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो वो है which of the following statement is are not true regarding marginal standing facility. तो मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी के ऊपर क्वेश्चन है, तो दो स्टेटमेंट दिए हुए M S M S F के ऊपर, हमें बताना है दोनों स्टेटमेंट सही है या गलत है। तो पहला स्टेटमेंट है the M S F rate plays no role in determining the corridor of the daily daily movement in the weighted average call money rate. तो ये स्टेटमेंट तो एकदम करेक्ट है। तो यहाँ पे अब चलते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट स्टेटमेंट में। तो नेक्स्ट स्टेटमेंट है M S rate has no effect on policy repo rate. तो ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है, यानी कि यहाँ पे हमारा option number third both one and two जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following monument is are located in Gujarat. तो यहाँ पे दो दो फोर्ट दिए हुए हैं, हमें बताना है ये दोनों फोर्ट जो है गुजरात में लोकेटेड है नहीं है या नहीं है। इनमें से जो अगर आप बात करें तो पहला है धोराजी फोर्ट और सेकंड है जिंजूवाड़ा फोर्ट। और बात करें अगर यहाँ पे करेक्ट आंसर की तो यहाँ पे बोथ वन एंड टू, यानी कि ये दोनों ही फोर्ट जो है गुजरात में लोकेटेड है, तो यहाँ इसलिए यहाँ पे आंसर बोथ वन एंड टू जो है करेक्ट हो जाएगा। तो जैसे कि ये जो फोर्ट के ऊपर यहाँ पे क्वेश्चन आया है जो कि गुजरात में, यानी ऐसी फोर्ट के ऊपर जो DSSSB में काफ़ी बार जो है क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। कई बार महाराष्ट्र से रिलेटेड फोर्ट होते हैं, तो कई बार राजस्थान से रिलेटेड फोर्ट होते हैं, तो कई बार दिल्ली से रिलेटेड फोर्ट के ऊपर जो है DSSSB question पूछता है। तो इसको जो है आप जो है फोर्ट जो है जितने भी इंपॉर्टेंट फोर्ट जो है उसको भी आप ध्यान से जरूर पढ़ लेना। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है who who was written the book what went wrong and why. तो यहाँ पे एक बुक का नाम दिया what went wrong and why, हमें बताना है इस पुस्तक को जो है किसने लिखा था, इसका ऑथर कौन था। तो यहाँ पे ऑप्शन दिया है, पहला ऑप्शन है एम जे अकबर, सेकंड ऑप्शन है शशि थरूर, थर्ड ऑप्शन है Jaswant Singh and fourth option is Kiran Bedi. तो यहाँ पे करेक्ट आंसर की बात करें तो वो है किरण बेदी। किरण बेदी ने जो है इस बुक को लिखा था what went wrong and why, और ये जो बुक जो है दो हज़ार दो में पब्लिश हुई थी और इस बुक को जो है किरण बेदी ने लिखा था, जो कि इंडिया की पहली महिला आईपीएस ऑफिसर भी थी। तो ये जो है यहाँ पे ऑप्शन फोर जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। और जो वैसे तो ये बुक दो हज़ार दो में लिखी गई थी, लेकिन किसी भी General Awareness में जो है मोस्ट ऑफ the time जो है किसी बुक के ऊपर अगर किसी ऑथर का पूछा जाता है तो मोस्टली जो है करंट अफेयर से रिलेटेड ही होता है, पिछले एक दो साल में ही पब्लिश हुई वो बुक होती है। तो आप जो है इस चीज़ को जरूर देखना है ना, पिछले एक दो साल में कौन सी वो फेमस बुक जो है पब्लिश हुई थी और उसका ऑथर कौन है, तो उससे रिलेटेड क्वेश्चन भी काफ़ी आते हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है dash ruled in Delhi during बारह सौ छः एंड बारह सौ दस, यानी बारह सौ छः और बारह सौ दस में जो है दिल्ली में जो है किसने रूल किया था। तो यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं, पहला है शमसुद्दीन इल्तुतमिश, सेकंड ऑप्शन है Qutubuddin Aibak, third option is Razia and fourth option is Anangpal. तो यहाँ पे अगर करेक्ट आंसर की बात करें तो वह ऑप्शन नंबर टू यानी कि कुतुबुद्दीन ऐबक ने जो है बारह सौ छः से बारह सौ दस तक जो है दिल्ली में शासन किया था। तो ये भी बिल्कुल ही बिल्कुल ही same pattern D triple S B ने यहाँ पे फॉलो किया है। इसके बारे में क्वेश्चन डी ट्रिपल एस जरूर पूछता है कि दिल्ली में किस किस शासक ने अभी तक शासन किया है, अलग अलग ईयर दे देता है और पूछ लेता है कि इस ईयर में किसने रूल किया था दिल्ली को। तो इस चीज़ को आप ध्यान से पढ़ लेना है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये चीज़, और इस चीज़ को जो है ध्यान से जरूर पढ़ लेना कि कौन से ईयर में जो है दिल्ली के शासक ने जो है दिल्ली में रूल किया था, इस चीज़ के बारे में जरूर पूछा जाता है डी ट्रिपल एस बी के General Awareness में। तो अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is an equation of uniform acceleration. तो यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन के बारे में पूछा गया है, यहाँ पे कौन सी जो है करेक्ट इक्वेशन है, और ये जो है फिजिक्स रिलेटेड क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन दिया है v equal to U plus A T and second option है v equal to U into T and third option is v equal to U T plus A and fourth option है v plus U equal to A T. तो ये फिजिक्स का बहुत ही फेमस इक्वेशन है यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन का। तो यहाँ पे अगर बात करें करेक्ट ऑप्शन की तो है ऑप्शन नंबर फर्स्ट यानी कि v equal to U plus A T. V जो है हमारी फाइनल वेलोसिटी होती है और u जो है हमारी इनिशियल वेलोसिटी होती है, a हमारा एक्सेलरेशन होता है और t जो है हमारा टाइम होता है। तो फिजिक्स रिलेटेड क्वेश्चन है, बहुत ही फेमस है ये यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन की इक्वेशन है। तो यहाँ पे ऑप्शन वन जो है यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा which article of Indian constitution is related with the bar to interference by courts in electoral matter matter. तो जैसे कि मैंने बताया था इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से डी ट्रिपल एस बी में काफ़ी सारे क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं, दो से तीन क्वेश्चन तो पूछे जाते हैं, और आप देखेंगे कि इसमें भी ये दूसरा क्वेश्चन पूछ लिया गया है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड। तो यहाँ पे बात करें अगर करेक्ट आंसर की तो यहाँ पे आप देखेंगे कि ऑप्शन नंबर फोर यानी थ्री ट्वेंटी नाइन जो है इससे रिलेटेड है interference by courts court in electoral matter, यानी कि ये जो है थ्री ट्वेंटी नाइन से रिलेटेड आर्टिकल थ्री ट्वेंटी नाइन जो है इसके बारे में कहता है। तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है उसको आप जरूर पढ़ लेना, क्योंकि इससे रिलेटेड दो से तीन क्वेश्चन जो है डी ट्रिपल एस बी अपने हर एग्जाम में पूछता ही पूछता है। तो अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि which of the following statement is are correct. Again यहाँ पे दो स्टेटमेंट दी हुई है, हमें बताना है ये दोनों स्टेटमेंट सही है या नहीं। तो यहाँ पे पहला स्टेटमेंट है the Nawab of Awadh was forced to give over half of his territory to the company in eighteen seven. तो यहाँ पे अगर बात करें सेकंड स्टेटमेंट की तो यहाँ पे second statement third Anglo Maratha war was fought during eighteen seventeen to eighteen nineteen. तो यहाँ पे बात करें तो ऑप्शन नंबर थर्ड यानी कि ओनली टू, यानी कि ओनली टू स्टेटमेंट जो यहाँ पे करेक्ट है। जो थर्ड एंग्लो मराठा वार हुई थी वो जो है अठारह सौ सत्रह से लेकर अठारह सौ उन्नीस में हुई थी, जो कि ये वार जो है ये जो एंग्लो मराठा वार जो थी बेसिकली जो है ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी और मराठा के बीच में हुई थी, तो ये 1817 से लेकर 19 के बीच में हुई थी। तो यहाँ पे इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर थर्ड यानी कि ओनली टू स्टेटमेंट जो यहाँ पे हमारा करेक्ट है। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है Mohiniyattam belongs to which state. तो मोहिनीअट्टम एक डांस फॉर्म है और ये पूछा कि किस राज्य से बिलोंग करता है। तो यहाँ पे ऑप्शन है हमारा पहला Telangana, second Goa, third Orissa and fourth is Kerala. अगर यहाँ पे करेक्ट आंसर की बात करें तो वो है ऑप्शन नंबर फोर केरला, यानी कि मोहिनीअट्टम जो है केरला से बिलोंग करता है। और मैंने जो है डिफरेंट डांस फॉर्म के ऊपर कि वो कौन से स्टेट से बिलोंग करते हैं इसके ऊपर भी मैंने एक जो है अलग से सेपरेट वीडियो बना रखी है, उस वीडियो को आप जाके देख सकते हैं। और उस वीडियो का लिंक जो है मैंने ऑलरेडी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है और आप जाके उस वीडियो को देख सकते हैं, क्योंकि डांस फॉर्म के ऊपर जो D triple S B D triple S B हो या फिर कोई सा भी एग्जाम हो आपका एस एस सी का हो, रेलवे का हो, यू पी एस सी का हो, डांस फॉर्म से रिलेटेड रिलेटेड क्वेश्चन भी जो है पूछ लिए जाते हैं। तो इसलिए मैंने उसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो बना रखी है, तो जो है आप इस वीडियो को आप जाके देख सकते हैं। मैंने उस वीडियो का लिंक जो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दिया है। तो यहाँ पे हमारा option number fourth Kerala correct answer है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है where did the inscription were written. तो इंस्क्रिप्शन जो होते थे वो बेसिकली कहाँ लिखे होते थे। इंस्क्रिप्शन जो बेसिकली शिलालेख की बात हो रही है तो बेसिकली वो कहाँ लिखे होते थे। तो ये बेसिकली आप बात आप बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। इंस्क्रिप्शन जो बेसिकली स्टोन के ऊपर लिखे जाते थे, इसलिए तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर टू जो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो अब चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे हमारा, तो who who has been named ICC men's player of the month for March 2021। तो यहाँ पे पूछा गया है आईसीसी मेंस प्लेयर, जो आईसीसी ने एक नया अवार्ड देना स्टार्ट किया है। बेसिकली हर मंथ की परफॉर्मेंस के बेसिस पे जो आईसीसी जो है प्लेयर्स को जो है अवार्ड देती है। तो यहाँ पे पूछा मार्च के मंथ में जो है वो अवार्ड किसे मिला था मेंस प्लेयर की अगर बात करें तो। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर की बात करें तो वो थे भुवनेश्वर कुमार, यानी कि ऑप्शन नंबर टू यहाँ पे हमारा जो करेक्ट आंसर है। भुवनेश्वर कुमार को जो है ये अवार्ड मिला था आईसीसी के द्वारा प्लेयर ऑफ द मंथ का। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है who won the ICC under 19 world cup 2020, यानी कि 2020 का अंडर 19 वर्ल्ड कप जो है बेसिकली किसने जीता था। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर की बात करें तो वो है बांग्लादेश। बांग्लादेश ने जो है ये आईसीसी अंडर 19 का वर्ल्ड कप जो है 2020 में जीता था। तो यहाँ पे ऑप्शन टू जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो, तो ये तो ये थे 20 क्वेश्चन जो कि डी ट्रिपल एस बी ने अपने PGT Computer Science के एग्जाम में जो है इन, इन क्वेश्चन को पूछा था। और आप अगर अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। और आपको General Awareness की और सारी वीडियोस देखनी है तो आप, आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। मैंने ऑलरेडी काफ़ी सारी General Awareness की वीडियोस बनाई हुई है। और साथ ही मैं आने वाले दिनों में जी डी ट्रिपल एस बी ने जितने भी जुलाई और अगस्त में जितने भी डी ट्रिपल एस बी के एग्जाम कंडक्ट कराए हैं उन्हें पूछे गए General Awareness के क्वेश्चन को जो है उनके ऊपर जो मैं वीडियो बनाऊंगा, ताकि आपको आइडिया लग सके कि डी ट्रिपल एस बी या फिर किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में जो है General Awareness के कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक है जहाँ से क्वेश्चन आ सकते हैं। तो चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching the video.